Hit subscribe button and don't forget to press the bell icon for regular updates.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है ca jasmeet singh अरोड़ा और बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel CA Jasmeet Singh पे। बच्चों, आप सभी लोगों के लिए एक छोटा सा अनाउंसमेंट लेकर आया हूं, छोटा सा लेकिन एक धमाकेदार अनाउंसमेंट लेकर आया हूं। अगर आपका एग्जाम है नवंबर 2021 में, तो अनअकैडमी ने आप लोगों के लिए स्पेशली स्टार्ट किया है योद्धा बैच। इस बैच के अंदर इंडिया के जो टॉप एजुकेटर्स हैं उनकी टीम बनाई गई है और आप देख सकते हैं अमित पोपली सर है, राहुल मलकान सर है, जसप्रीत जौहर सर है और सचिन गुप्ता सर है। ये आप लोग को आपका ग्रुप 1 नवंबर 2021 के लिए प्रिपेयर करने में हेल्प करेंगे। और इसके अलावा और इंडिया की जो टॉप एजुकेटर्स हैं वो भी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे आपको नवंबर 21 के लिए अपनी गाइडेंस देंगे। तो जल्दी से बच्चों अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप लोग 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लें और जब आप 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लें तो आप मेरा एजुकेटर कोड इस्तेमाल कर सकते हैं सी ए जसमीत 16। एक बार फिर से सी ए जसमीत 16। अगर ये कोड आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको मिल जाएगा मेरे बच्चे 10% का डिस्काउंट।
और आज इस क्लास में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक pgbp का कवर करेंगे और वो है Depreciation. क्लियर है? फटाफट से आइए स्टार्ट करते हैं revision without wasting any time. Depreciation क्या होता है? Depreciation is the loss in value of the asset due to normal wear and tear. बचपन में पढ़ा हुआ था, पता है हमको, बस एक बार आपको रिकॉल करा रहा हूं। Depreciation क्या है? Depreciation असेट की वैल्यू में जो गिरावट आती है, गिरावट क्यों आती है? Normal wear and tear. Normal wear and tear मतलब असेट को इस्तेमाल करने से असेट की वैल्यू में जो गिरावट आती है, जो उसकी वैल्यू कम होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं Depreciation. अब अकाउंट्स में सिस्टम जो है Depreciation क्लेम करने का वो अलग है और incometax में जो मेथड है वो अलग है। System of claiming depreciation under income tax is different from financial accounting. क्या अलग है जरा ध्यान से देखिएगा। Type of depreciation under income tax act. Income tax act में तीन तरीके के Depreciation है। Normal depreciation for the block of asset on WDV basis, additional depreciation for eligible asset, asset wise depreciation for an undertaking engaged in generation और generation and distribution of power. तो तीन तरीके के Depreciation चल रहे हैं। एक आपका नॉर्मल Depreciation चल रहा है और नॉर्मल Depreciation हमें किस बेसिस पे मिलता है सर? नॉर्मल Depreciation हमें ब्लॉक ऑफ असेट मेथड पे मिलता है और WDV, मेथड ऑफ Depreciation लगाया जाता है। ये ब्लॉक ऑफ असेट क्या होता है अभी हम डील करते हैं। एक हमें एडिशनल Depreciation मिलता है और एक Depreciation मिलता है असेट वाइज, किनको, ऐसे असेसीज को जो कि एंगेज्ड हैं जनरेशन में या फिर generation and distribution of power में। तो पावर अंडरटेकिंग है तो आपको जो Depreciation मिलेगा वो असेट वाइज मिलेगा, अदरवाइज आपको जो असेट मिलेगा वो ब्लॉक ऑफ असेट मेथड के बेसिस पे मिलेगा। Depreciation क्लेम करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं जो हमें सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी। पहली कंडीशन है asset must be owned by the assessee. अगर आप असेट के ओनर नहीं है तो आपको Depreciation नहीं मिलेगा। ओनरशिप ये होली हो सकती है या फिर पार्टली हो सकती है, तो आप किसी के साथ मिलके भी असेट खरीद सकते हो या फिर आप असेट के इंडिविजुअल ओनर हो सकते हो, तो आपको Depreciation मिलेगा। अगर आप ओनर नहीं है आप Depreciation क्लेम नहीं कर सकते। Asset must be use for the purpose of business और प्रोफेशन। असेट का इस्तेमाल बिजनेस और प्रोफेशन में होना चाहिए। तो अगर आपके फर्नीचर की शॉप है और आपने फर्नीचर के शॉप में एसी, कंप्यूटर, लैपटॉप इन सबको यूज किया है तो आपको इनका Depreciation मिलेगा। लेकिन अगर आप एसी, कंप्यूटर, लैपटॉप अपने घर पे इस्तेमाल करते हैं तो वो बिजनेस और प्रोफेशन में यूज नहीं हो रहा है, उसका आपको Depreciation नहीं मिलेगा। Asset must be used during the previous year. अगर आपने असेट को इस्तेमाल नहीं किया तो आप Depreciation लेने के लिए एलिजिबल नहीं है। केवल थ्योरेटिकल पॉइंट है, रियलिटी में incometax डिपार्टमेंट को कभी पता नहीं लग पाएगा कि हमने Depreciation, सॉरी पता नहीं वो फ्लो जो चाहिए वो फ्लो नहीं मिल रहा है। <clears throat> 1 2 3 स्टार्ट। तो बिल्कुल थ्योरेटिकल पॉइंट है, रियल लाइफ में incometax डिपार्टमेंट को कभी पता नहीं लग पाएगा कि हमने असेट को यूज किया है कि नहीं किया है। हम ये मान के चलेंगे कि हम अच्छे नागरिक हैं, हम गवर्नमेंट से कुछ भी नहीं छुपा रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने हमें बोला कि भाई अगर असेट को आपने यूज किया है तभी आप Depreciation लीजिएगा, अदरवाइज आप Depreciation नहीं लीजिएगा। चलिए फटाफट से मेरे साथ रिपीट करिए कौन कौन सी कंडीशन है। पहला, आपके पास ओनरशिप होनी चाहिए। दूसरा, आपने असेट को बिजनेस और प्रोफेशनल पर्पस के लिए यूज किया होना चाहिए। और तीसरा, ये आपकी asset during the previous year इस्तेमाल हुई हो। अगर ये तीन कंडीशन पूरी होती हैं तभी आप Depreciation ले पाओगे, अदरवाइज आपको Depreciation नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं सर ये ब्लॉक ऑफ असेट क्या होती है। बच्चों ब्लॉक ऑफ असेट होता है जब एक नेचर की असेट जिनका रेट ऑफ Depreciation सेम है उनका हम एक ग्रुप बना देते हैं और उस ग्रुप को हम बोलते हैं block of asset. For example हमारे पास मशीन है, हमारे पास मशीन है तो machine is the nature of the asset. हमारे पास चार मशीन्स हैं, ए, बी, सी और डी। ए पे 15% का Depreciation लगता है, बी पे 15% का Depreciation लगता है, सी पे 40% का Depreciation लगता है, डी पे 40% का Depreciation लगता है। तो incometax पर्पस के लिए हम क्या करेंगे, हम एक ब्लॉक बनाएंगे 15% का जिसके अंदर हमारे पास दो असेट्स होंगी ए और बी।
और दूसरा ब्लॉक हम बनाएंगे 40% का, जिसके अंदर हमारे पास दो असेट होंगी, सी और डी। तो बात समझ में आ गया, एक नेचर की एक रेट ऑफ Depreciation वाली असेट्स का एक ग्रुप बन जाता है और उस ग्रुप को क्या बोला जाता है, उस ग्रुप को बोला जाता है block of asset. It means a group of asset falling within the class of asset comprising tangible assets. Tangible assets में क्या क्या आएगा, बिल्डिंग आएगी, प्लांट एंड मशीनरी आएगी और फर्नीचर आएगी। और intangible assets, intangible assets being know how, patent, copyright, trademark, in respect of which same rate of depreciation is charged. Important बात क्या है, same rate of depreciation is charged. तो आपके पास ब्लॉक बनेगा, ब्लॉक उनका बनेगा जिनका रेट ऑफ Depreciation क्या है, सेम है। दिखाई दे रहा है आप लोग को, हमने 15% वाले का ब्लॉक बनाया और हमने 40% वाले का ब्लॉक बनाया। अब यहां पर किस असेट पे क्या रेट लगेगा ये incometax ने नोटिफाई किया हुआ है। तो incometax ने हमें ये चार्ट दिया है जिसके अंदर असेट्स हैं और उन असेट्स पे क्या-क्या रेट ऑफ Depreciation लगता है ये मेंशन है। तो मैंने जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो इसके अंदर कवर कर ली हैं। आइए देखिए, पहला आपका जो टेंजिबल असेट था वो था बिल्डिंग। बिल्डिंग में हमारे पास तीन तरीके के रेट दिए हुए हैं, एक 5% का रेट दिया हुआ है, एक 10% का रेट दिया हुआ है, एक 40% का रेट दिया हुआ है। तो बिल्डिंग में तीन रेट है, 5%, 10% एंड 40%। अब ये 5% किस पे लगता है सर? जो रेसिडेंशियल पर्पस बिल्डिंग है अदर देन होटल, उस पे 5% लगता है। जो नॉन रेसिडेंशियल पर्पस बिल्डिंग है इंक्लूडिंग होटल, उन पे 10% लगता है। यानी कि अगर कंपनी का गेस्ट हाउस है तो इस गेस्ट हाउस पे लगेगा 5% और कंपनी के पास अपना जो ऑफिस बिल्डिंग है उस ऑफिस बिल्डिंग पे लगेगा 10%। सिमिलरली अगर कोई वेयर हाउस है, कोई गोडाउन है, तो उस पे भी क्या लगेगा, उस पे भी लगेगा आपका 10%। अगर आपके पास कोई टेम्पररी इरेक्शंस हैं और कोई बिल्डिंग है for installing the plant and machinery for water supply project used in the business of providing the infrastructure facility, इनके ऊपर क्या लगेगा 40%। तो जो अगर टेम्परेरी इरेक्शन है तो उसके ऊपर क्या लगेगा 40%। आपके पास नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग है तो उसके ऊपर कितना लगेगा 10%, रेसिडेंशियल बिल्डिंग है तो उसके ऊपर कितना लगेगा 5%। फर्नीचर एंड फिटिंग्स हैं आपके पास इंक्लूडिंग इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स, एक ही रेट नोटिफाई है 10%। तो अगर फर्नीचर एंड फिटिंग है, फर्नीचर एंड फिटिंग है तो आपका जो Depreciation लगेगा बच्चे वो लगेगा 10% से। मोटर कार है आपके पास, मोटर कार है आपके पास, motor car other than used in the business of running them on hire, तो आपकी अपनी गाड़ी है आप उसे हायर पे नहीं देते हैं तो Depreciation लगेगा 15% से। प्लांट एंड मशीनरी है नॉर्मली तो उस पर भी रेट लगेगा 15%। शिप्स हैं उसके ऊपर लगेगा 20%। Motor vehicle used in the business of running them on hire, तो आप गाड़ियां किराए पे देते हैं, इस चीज का बिजनेस है आपका, तो आप अपनी गाड़ियों पे जो Depreciation ले पाएंगे वो 30% होगा।
एरोप्लेन्स पे 40%, कंप्यूटर इंक्लूडिंग कंप्यूटर सॉफ्टवेयर पे 40%, बुक्स के ऊपर 40%। अब सर बहुत सारे रेट आपने बता दिए, आप हमें ये बताओ हमें कौन-कौन सा रेट याद होना चाहिए। बच्चों बिल्डिंग के ये तीनों रेट आपको याद होने चाहिए, फर्नीचर का ये रेट आपको याद होना चाहिए, 15% प्लांट एंड मशीनरी पे लगता है और मोटर कार पे लगता है, ये आपको याद होना चाहिए। कंप्यूटर पे 40% लगता है, ये आपको याद होना चाहिए। बुक्स पे 40% लगता है, ये आपको याद होना चाहिए। तो इतने रेट आपके टिप्स पे होने चाहिए। रेसिडेंशियल बिल्डिंग पे 5%, नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग पे 10%, टेम्परेरी बिल्डिंग पे 40%, फर्नीचर पे 10%, प्लांट एंड मशीनरी पे आपका 15%, motor car other than running them on hire वाली पे 15%, रनिंग देम ऑन हायर वाली पे 30%, कंप्यूटर्स पे 40%, बुक्स पे 40%। और अगर आपके पास इनटेंजिबल असेट है तो इनटेंजिबल असेट पे रेट लगता है आपका एक 25%। तो इतने रेट आपके टिप्स पे होने चाहिए। ठीक सर, अब ये बताइए सर Depreciation कैलकुलेट कैसे होगा? ब्लॉक ऑफ असेट लगता है, अब ये ब्लॉक को कैलकुलेट कैसे करना है ये समझना है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या रहेगी, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी रहेगी। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी में हम ऐड कर देंगे वो असेट जो हमने पुट टू यूज करी है during the previous year falling within the block. अगर आपने पुट टू यूज नहीं करी है तो वो ब्लॉक में ऐड नहीं करी जाएगी। ब्लॉक में असेट तभी जाएगी जब वो पुट टू यूज होगी। पुट टू यूज का मतलब क्या है कि सर असेट को वर्किंग कंडीशन में लेकर आना है, आप उसे यूज करते हैं नहीं करते हैं that is different thing. Put to use का मतलब है असेट जब वर्किंग कंडीशन में आ जाती है तो उसे बोला जाता है कि असेट पुट टू यूज हो चुकी है, तो वो ब्लॉक के अंदर एंट्री तभी लेगी जब असेट पुट टू यूज हो चुकी है। फिर इसमें से आप माइनस करा दोगे consideration received from selling और डिस्कार्डिंग और डिमोलिशिंग और destroying any asset during the previous year. तो अगर आपने असेट कोई बेच दी है, डिस्कार्ड कर दी है, डिमोलिश कर दी है, डिस्ट्रॉय कर दी है और ऐसा करने पे आपको कुछ पैसा रिसीव हुआ है तो उस पैसे को हम यहाँ ब्लॉक में क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो जो ओपनिंग ब्लॉक की वैल्यू है उसमें ऐड करेंगे जो नई असेट्स खरीदी हैं, माइनस कर देंगे जो असेट्स आपने बेच दी हैं, जो रिजल्ट आएगा उसे बोला गया है क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बिफोर Depreciation. और इसी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बिफोर Depreciation पे बच्चे हम क्या क्लेम करेंगे, इसी क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बिफोर Depreciation पे हम Depreciation क्लेम करेंगे। On closing WDV before Depreciation compute the Depreciation at the rate prescribe for the each block. Clear? अब सर इंपॉर्टेंट चीज आ रही है आपके सामने, एक्चुअल कॉस्ट। आपको जो Depreciation मिलता है वो एक्चुअल कॉस्ट ऑफ असेट पे मिलता है। अब ये एक्चुअल कॉस्ट का मतलब क्या है? Actual cost means actual cost of the asset to the assessee and it should not include any portion of the cost which has been incurred directly or indirectly by any other person or authority. तो sir actual cost of the asset means जितना पैसा आपने असेट के लिए खर्च किया है, अगर कोई पैसा आपने खर्च नहीं करा है, किसी थर्ड पार्टी ने खर्च किया है, तो उस पैसे को, उस पैसे को एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपकी एक मशीन थी, उस मशीन की जो वैल्यू थी वो 1 करोड़ की थी और 1 करोड़ में आपको 20 लाख रुपीस का सब्सिडी मिल गया है।
तो आपकी जेब से कितने रुपए निकले हैं? आपकी जेब से केवल 80 लाख रुपीस निकले हैं, तो आपको Depreciation कितने पे मिलेगा? 80 लाख पे मिलेगा। यानी एज पर incometax आपके लिए जो एक्चुअल कॉस्ट होगी वो एक्चुअल कॉस्ट कितनी मानी जाएगी? 80 लाख रुपीस की मानी जाएगी। अब जब ये आप एक्चुअल कॉस्ट निकाल रहे होंगे तो आपको दो पॉइंट्स ध्यान पे रखने हैं। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, if the assessee makes a payment और aggregate of payment to a person in a day in respect of asset acquired by the mode other than account pay check, account pay draft, electronic clearing system through the bank account exceeds rupees 10,000, such payment shall be ignored for the purpose of determination of actual cost. कल हमने एक सेक्शन पढ़ा था फोर्टी ए थ्री, वहां पे हमने पढ़ा था कि अगर एक दिन में एक पर्सन को हम एग्रीगेट में 10,000 रुपए से ज्यादा का पेमेंट करते हैं तो वो पेमेंट आपके स्पेसिफाइड मोड से होना चाहिए। स्पेसिफाइड मोड में अकाउंट पे चेक आता है, अकाउंट पे ड्राफ्ट आता है, electronic clearing system through bank account आता है। अगर आपने इन तीन मोड से पेमेंट नहीं किया तो उसको आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया जाएगा। क्या लिखा है? Shall be ignored for the purpose of determination of the actual cost. Shall be ignored for the purpose of the determination of the actual cost. Sir मतलब समझ नहीं आया, जरा एग्जांपल देके हमको बता दो। ठीक बच्चे, जरा समझना बात को। आपने एक मशीन खरीदी 1 जुलाई 2019 को रुपीस 70 लाख का, और अब आप इस 70 लाख का पेमेंट कैसे कर रहे हो? आपने फर्स्ट जुलाई 19 को रुपीस 50 लाख का अकाउंट पे ही चेक दे दिया, ठीक है। फिर आपने फर्स्ट अगस्त 19 को रुपीस 10 लाख क्रॉस चेक से दे दिए। फिर आपने फर्स्ट सितंबर 19 को 10 बजे सुबह 4 लाख कैश में दे दिए और शाम को 6 बजे आपने बचे हुए 6 लाख रुपए का एनईएफटी करा दिया।
क्लियर? अब एक्ट कहता है कि अगर आप एक दिन में दस हजार रुपए से ज्यादा का payment other than account pay cheque, account pay draft और इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम से करते हो तो उसे आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाया जाएगा। तो आपने दस लाख रुपए क्रॉस चेक से दे दीजिए, क्रॉस चेक स्पेसिफाइड मोड नहीं है, यानी कि ये दस लाख रुपए आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेंगे। सिमिलरली एक नौ को आपने चार लाख रुपए कैश में दे दिए, तो सर ये जो चार लाख रुपए आपने कैश में दे दिए ये भी आपके एक्चुअल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेंगे। यानी कि for the purpose of income tax आपकी जो एक्चुअल कॉस्ट निकलेगी, for the purpose of income tax आपकी जो एक्चुअल कॉस्ट निकलेगी वो निकलेगी fifty lakh rupees plus six lakh rupees, यानी कि ये वाला पचास और ये वाला छः, तो आपकी जो टोटल कॉस्ट निकलेगी वो निकलेगी रुपीस फिफ्टी सिक्स लाख, यानी कि आप जो Depreciation क्लेम करेंगे वो इस फिफ्टी सिक्स लाख पे क्लेम करेंगे, ना कि इस सेवेंटी लैक्स पे। क्लियर? तो बस अगर आप दस हजार रुपए से ज्यादा का पेमेंट कर रहे हो एक दिन में एक पर्सन को, तो वो पेमेंट कैसे होना चाहिए? वो पेमेंट आपका स्पेसिफाइड मोड से होना चाहिए। क्लियर? <clears throat> अगला पॉइंट देखिए, interest paid before the commencement of production on amount borrowed for the acquisition and installation of the machine forms the part of the actual cost. Interest paid before the commencement of production on the amount borrowed for acquisition and the installation of machinery form the part of the actual cost. ध्यान से समझिएगा, आपने मशीन खरीदी है और मशीन खरीदने के लिए आपने लोन लिया है, मशीन खरीदी है और मशीन खरीदने के लिए आपने लोन लिया है। इधर आपने फर्स्ट जुलाई 2019 को से लोन लिया है रुपीस टेन लाख का और आपने मशीन परचेज करी है, और इधर आपने फर्स्ट सितंबर 19 को मशीन को पुट टू यूज किया है। सपोज कर लीजिए इधर का जो इंटरेस्ट निकल रहा है वो निकल रहा है रुपीस टेन थाउजेंड और इधर का जो इंटरेस्ट आपका निकल रहा है सपोज कर लीजिए वो है थर्टी थाउजेंड। तो हम क्या करेंगे सर, हम ये जो टेन थाउजेंड रुपीस का इंटरेस्ट है इस इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे to actual cost of asset.
और इस पे हम क्या क्लेम कर लेंगे, Depreciation क्लेम कर लेंगे। और जो ये वाला थर्टी थाउजेंड है सर, इसे क्या किया जाएगा, सर इसे पीएल में डेबिट कर दिया जाएगा। तो पुट टू यूज करने के बाद का जो इंटरेस्ट है, पुट टू यूज के बाद का जो इंटरेस्ट है वो रेवेन्यू नेचर का है और रेवेन्यू नेचर का खर्चा पीएल में जाता है। पुट टू यूज करने से पहले का जो इंटरेस्ट है वो कैपिटल नेचर का है और कैपिटल नेचर का खर्चा कॉस्ट में ऐड कर दिया जाता है और उस पर क्या क्लेम किया जाता है, Depreciation क्लेम किया जाता है। बस इतनी सी बात लिखी है, ठीक है। रिवीजन क्लास है, मैं क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, क्वेश्चन आप लोग घर पे प्रैक्टिस कर लीजिएगा, डाउट जो लगेगा वो हम देख लेंगे। Depreciation at half rate, half rate पे Depreciation कब लगेगा सर? हाफ रेट पे Depreciation तब लगता है when the asset is acquired and put to use during the previous year and it has been used for a period of less than 180 days during the year. ध्यान से समझना बात को, आपने जिस ईयर में असेट खरीदा उसी ईयर में आपने असेट को पुट टू यूज में डाल दिया और पुट टू यूज का पीरियड अगर 180 डेज से कम का है तो आपकी उस रिस्पेक्टिव असेट के ऊपर Depreciation हाफ रेट से लगेगा। मतलब क्या है इसका मतलब, मान लीजिए आपने असेट परचेज करी एक जुलाई उन्नीस को और आपने इस असेट को पुट टू यूज में डाला फर्स्ट दिसंबर नाइनटीन को, तो आपने असेट खरीदी कब सर? हमने ये असेट खरीदी टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में और हमने इस असेट को पुट टू यूज में भी डाला टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में। अब सर मेरे को आप ये बताओ कि आपका पुट टू यूज का पीरियड कितना है, आपके पुट टू यूज का पीरियड कितना है सर? एक बारह उन्नीस से थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी तक। डेज कैलकुलेट करिए, thirty one, thirty one, sixty two, sixty two plus thirty one, ninety three, ninety three plus twenty, one one three, one one three plus nine, one twenty two days. आपकी असेट कितने दिन के लिए इस्तेमाल हुई? आपकी असेट इस्तेमाल हुई है कुल वन ट्वेंटी टू डेज। तो अब हम क्या करेंगे, हम इस पे हाफ रेट लगाएंगे। अब हम इस पे क्या लगाएंगे, हाफ रेट। क्लियर? अभी मैं एग्जाम्पल चेंज कर देता हूं, ठीक है, एग्जाम्पल चेंज करते हैं और मान लीजिए हमने असेट को पुट टू यूज किया है एक जुलाई उन्नीस को ही, तो सर अगर आपने इसे एक जुलाई उन्नीस में पुट टू यूज में डाल दिया तो पीरियड आप निकालेंगे फर्स्ट जुलाई नाइनटीन से थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी तक। अब अगर आप इसका पीरियड निकालोगे तो पीरियड कितना आएगा सर? इसका पीरियड मोर देन वन एटी डेज आएगा, ठीक है, यानी कि अब हमें फुल रेट से ही Depreciation मिलेगा। क्लियर? एग्जाम्पल चेंज कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए आपने असेट परचेज करी है फर्स्ट जुलाई 19 को, और आपने असेट को पुट टू यूज में डाला है थर्टी फर्स्ट जैन 21 को। तो अब आपने असेट खरीदी कब है? सर हमने असेट खरीदी है 1920 में, और हमने असेट को पुट टू यूज में कब डाला है? सर हमने असेट को पुट टू यूज में डाला है 2021 में। यानी कि खरीदने वाला ईयर और पुट टू यूज में डालने वाला ईयर सेम नहीं है। जब खरीदने वाला ईयर और पुट टू यूज वाला ईयर सेम नहीं होगा तो 180 डेज चेक नहीं करने हैं, यानी कि हाफ रेट एप्लीकेबल नहीं होगा, फुल रेट एप्लीकेबल होगा। मतलब भले अब आपका जो period of put to use है, आपका period of put to use है भले लेस देन 180 डेज, लेकिन आपको Depreciation किस रेट से मिलेगा? आपको Depreciation फुल रेट से मिलेगा। क्यों फुल रेट से मिल रहा है? क्योंकि सर खरीदने वाला ईयर और पुट टू यूज वाला ईयर सेम नहीं है। ये हाफ रेट वाला प्रोविजन कब लगेगा? ये हाफ रेट वाला प्रोविजन तब लगेगा जब asset is acquired and put to use during the previous year. ठीक है ना। तो जिस साल खरीदी उसी साल पुट टू यूज करी और पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से कम है तो ही हाफ रेट होगा। एक भी कंडीशन ब्रेक होती है तो Depreciation हमेशा क्या मिलेगा आपको? फुल रेट से मिलेगा। क्लियर जी सर। आगे बढ़ते हैं। When no depreciation shall be allowed, कब ऐसा होगा कि हमें Depreciation अलाउ नहीं होगा? When no depreciation is allowed. ठीक है, चलिए सर, जब आपका all the assets of the block are sold, आपकी ब्लॉक की सारी असेट्स बिक जाएँगी तो उस केस में आपको Depreciation नहीं मिलेगा। या फिर part of the block is sold and the sale consideration of the asset exceeds the value of the block, तो उस केस में आपको Depreciation नहीं मिलेगा। चलिए मैं आपको इसको एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। ठीक है, मान लीजिए आपके पास एक मशीन का ब्लॉक है, आपके पास एक मशीन 15% का ब्लॉक है और इसकी WDV as on 1 April 2019, जिसमें तीन असेट्स हैं ए बी सी, ये मिला के है 10 लाख रुपए की। ठीक है, ये Information आपको दी गई है। During the previous year 2019-20 following assets are purchased.
हमने असेट डी और ई खरीद ली। डी खरीदी हमने छः लाख रुपए की और ई हमने खरीदी तीन लाख रुपए की। On first Jan 2020 all assets are sold for rupees. A point, हमने सारी असेट्स बेच दी 25 लाख में। बी पॉइंट, हमने सारी असेट्स बेच दी 12 लाख में। क्वेश्चन आप कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं कि क्या होगा। ब्लॉक बनाया जाएगा 15% और यहां लिखी जाएगी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी 10 लाख रुपए की और हमारे पास तीन असेट्स हैं ए, बी और सी। ऐड करेंगे इसके अंदर assets put to use D और ई, 6 लाख और 3 लाख मिला के टोटल हमारे पास आ गया 9 लाख। लेस कर देंगे assets sold and money received. तो हमने सारी असेट्स बेच दी हैं ए, बी, सी, डी और ई। कितने रुपए की बेची हैं सर? पहले वाले केस में हमने इन्हें 25 लाख का बेचा है, तो 25 लाख हम यहाँ पर माइनस करा देंगे। हमारे पास क्या आएगा? 6 लाख नेगेटिव। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपका जो असेट होता है, सॉरी ब्लॉक जो होता है, ब्लॉक एक असेट होता है। ब्लॉक क्या होती है सर? ये जो ब्लॉक होती है, ये ब्लॉक एक असेट है और असेट की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। असेट की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। तो हम यहाँ पे नेगेटिव का 6 लाख हटाएंगे। तो हम यहाँ पे 6 लाख माइनस नहीं करेंगे, हम यहाँ पे कितने माइनस करेंगे सर? हम यहाँ पर 20 लाख रुपए माइनस करेंगे। आपके असेट की वैल्यू क्या हो जाएगी? निल। तो आपकी जो क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बिफोर Depreciation आ रही है वो निल आ रही है। अब क्योंकि आपके पास कोई असेट ही नहीं है तो Depreciation आपको अलाउ नहीं होगा। रीजन समझ में आया? रीजन ये है क्योंकि आपके पास कोई भी असेट नहीं है, इसीलिए आपको Depreciation नहीं मिलेगा। लेकिन आपने 19 लाख वाला ब्लॉक कितने में बेच दिया? 19 लाख वाला ब्लॉक आपने 25 लाख में बेचा, तो आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा अंडर सेक्शन 50। कितने रुपए का? सर आपने 19 लाख की चीज 25 लाख में बेची है, आपका 6 लाख रुपए का क्या निकलेगा? Short term capital gain. इसी क्वेश्चन का बी पार्ट, जब आपने ब्लॉक की सारी असेट्स को 12 लाख में बेच दिया तो आपका सिनेरियो क्या रहेगा? सर यहां तो 10 ही लाख रहेगा ओपनिंग वैल्यू में, सर यहां तो 9 लाख ही आएगा, और यहां हम कितना माइनस कराएंगे? 12 लाख। अब हमारे पास वैल्यू कितनी बच रही है? 7 लाख। ठीक है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात है कि हमारे पास अब कोई भी असेट नहीं है, हम सारी असेट्स क्या कर चुके हैं? बेच चुके हैं। तो हम डिपार्टमेंट से क्या कह रहे हैं, देखो भाई ब्लॉक असेट होता है, ब्लॉक असेट होता है, ब्लॉक में वैल्यू भी है, आप हमें क्या करो, इस 7 लाख पे 15% का Depreciation दे दो। तो incometax डिपार्टमेंट क्या कह रहा है कि ब्लॉक कहां से आया? ब्लॉक असेट से आया। असेट्स कौन कौन सी थी? A B C D E. जब तुमने ये पांचों असेट्स बेच दी, तुम्हारे पास कोई असेट ही नहीं है, तो इसका मतलब तुम्हारे पास कोई ब्लॉक नहीं है, और जब तुम्हारे पास ब्लॉक ही नहीं है तो तुम्हें कोई Depreciation नहीं मिलेगा। तो अब असेसी कह रहा है कि सर इस 7 लाख का क्या करें? कह रहा है 7 लाख को खाली करो यहां से, मतलब यहां 12 लाख माइनस नहीं होगा, यहां 20 लाख माइनस होगा, और यहां 7 लाख रुपए नहीं आएगा, यहां पे नील आएगा। अब फिर से वही बात कि आपको Depreciation अलाउ नहीं होगा क्योंकि आपके पास ब्लॉक में कोई भी असेट नहीं है। लेकिन अब आपके पास शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस आएगा, और ये शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस कितने का होगा? आपने 19 लाख की चीज 12 लाख में बेची है, आपके पास 7 लाख रुपीस का शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस आएगा। सेक्शन सेम है, सेक्शन नंबर 50 के अंदर। बात समझ में आ गया? क्लियर हुआ बात? अब यहीं पे आप एज्यूम कर लो, यहीं पे आप एज्यूम कर लो, what will be your answer if assets A, B and D are sold. क्या आपका आंसर हो अगर असेट ए, बी और डी बेची गई हैं तो? केस नंबर ए और case number B. Opening WDV आपके पास कितने रुपए की है? 10 लाख रुपए की, दोनों जगह पे। प्लस कर देंगे पुट टू यूज, हमने दो असेट को पुट टू यूज में डाला था।
वैल्यू कितनी है सर? 9 लाख रुपए। माइनस कर देंगे असेट सोल्ड, हमने ए बी और डी बेच दी है। कितने रुपए की बेची है? 25 लाख की बेची है। 25 लाख की बेचेंगे तो यहाँ पर 6 लाख क्या आ जाएगा? नेगेटिव। और अभी अभी मैंने आपको बताया ब्लॉक असेट होता है, यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती। हम 20 लाख माइनस कराएंगे और ब्लॉक की वैल्यू को क्या कर देंगे? निल। अब ब्लॉक की वैल्यू निल है, लेकिन हमारे पास क्लोजिंग डब्ल्यू डी वी में दो असेट हैं, सी और ई, लेकिन इस सी और ई की वैल्यू क्या हो चुकी है? निल, इसलिए आपको कोई भी Depreciation अलाउ नहीं होगा, नो Depreciation अलाउड। रीजन क्या रहेगा? रीजन रहेगा क्योंकि सर ब्लॉक की वैल्यू जो है वो निल हो चुकी है, इसलिए कोई भी Depreciation नहीं मिलेगा। और जब हम यहाँ पर इसको 12 लाख का बेचेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी बचेगी? 7 लाख। अब जरा ध्यान से समझना, ये 7 लाख किसको रिप्रेजेंट कर रही है वैल्यू? हमारे पास दो असेट अभी भी पड़ी हुई हैं, सी और ई, तो ये 7 लाख सी और ई को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब हमें Depreciation मिलेगा इस 7 लाख पे 15% का, यानी कि 1,05,000 का। तो बच्चों लॉजिक क्या निकल के आया? लॉजिक ये निकल के आया कि हमें Depreciation तब मिलता है जब ब्लॉक में असेट होती है और ब्लॉक में वैल्यू होती है। जब ब्लॉक में असेट नहीं है या फिर ब्लॉक में वैल्यू नहीं है तो Depreciation अलाउ नहीं होगा। Where the part of the block is sold and the sale consideration of the asset is less than is less than the value of the block, then in this case depreciation will be allowed on the WDV of the block at the end of the year. There will be no short term capital gain or loss in this case, जो मैंने आपको बताया। Where no asset is sold during the year and there is no WDV at the end of the year, where no asset is sold during the year and there is a WDV, तो आपको Depreciation अलाउ होगा। तो Depreciation आपको कब मिल रहा है सर? Depreciation आपको तब मिलता है जब ब्लॉक में असेट हो और ब्लॉक में वैल्यू हो। जब ब्लॉक में असेट नहीं होगी या फिर ब्लॉक में जब वैल्यू नहीं होगी तो उस केस में आपको Depreciation अलाउ नहीं होगा। अगला टॉपिक आता है आपका एडिशनल Depreciation, जो कि आज का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद आपका Depreciation ओवर हो जाएगा। एडिशनल Depreciation क्या होता है सर? जो असेसीज इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग में है या फिर जो असेसीज मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हैं या जो असेसीज जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं पावर का, ऐसे लोगों को डिपार्टमेंट एडिशनल Depreciation अलाउ करता है। ये एडिशनल Depreciation बेटा वंस इन अ लाइफ टाइम होता है, आप इसे बार बार क्लेम नहीं कर सकते। ये जिंदगी में आपको सिर्फ एक बार मिलेगा, मतलब असेट की लाइफ टाइम में एक बार मिलेगा। जब नई असेट खरीदोगे तो दोबारा मिल जाएगा, ठीक है। किन असेट्स पे मिलेगा सर? ये मिलता है assets for which the additional depreciation is allowed, any new machinery or plant which has been acquired and installed by the above assessee. However, additional depreciation shall not be allowed in the following cases. तो आपको एडिशनल Depreciation कब मिलेगा सर? हमको एडिशनल Depreciation मिलेगा।
जब हम क्या करेंगे, नया प्लांट एंड मशीनरी परचेज करेंगे। नया प्लांट एंड मशीनरी किसने खरीदा है? इन लोगों ने। ये लोग कौन हैं सर? ऐसे लोग जो इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग चला रहे हैं या फिर कोई चीज मैन्युफैक्चर या प्रोड्यूस कर रहे हैं या फिर पावर जनरेशन में इन्वॉल्व हैं। तो ऐसे लोगों को गवर्नमेंट क्या देती है? एडिशनल Depreciation देती है। किसके ऊपर? नई प्लांट एंड मशीनरीज के ऊपर। किन के ऊपर एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा सर? शिप्स और एयरक्राफ्ट के ऊपर एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। किसी भी मशीनरी और plant before its installation by the assessee was used either within और outside the India by any other person, यानी कि अगर आपकी कोई सेकंड हैंड मशीनरी है तो उस पर Depreciation नहीं मिलेगा। जोर किस पे है? जोर नई पे है। और नई का मतलब यहां पर क्या है? Brand new. ब्रांड न्यू का मतलब क्या है sir? Which is never been used, never been used before. अगर ये असेट पहले कभी इस्तेमाल नहीं हुई है तभी ये नहीं है। किस पे नहीं मिलेगा? एनी मशीनरी और plant installed in any office premises और the residential accommodation including the accommodation in the nature of the guest house. तो कह रहा है कि सर अगर आपने नया प्लांट एंड मशीनरी ऑफिस में लगाया है या फिर किसी रेसिडेंशियल एकोमोडेशन में लगाया है तो आप एडिशनल Depreciation नहीं ले पाओगे। इसका क्रक्स क्या निकलता है कि आपका जो नया प्लांट एंड मशीनरी है वो कहां पर इंस्टॉल होना चाहिए सर? ये फैक्ट्री में इंस्टॉल करो, गोडाउन में इंस्टॉल करो, वेयर हाउस में इंस्टॉल करो, तो उस केस में आपको एडिशनल Depreciation मिलेगा। किसी भी ऑफिस अप्लायंसेस पे या फिर रोड ट्रांसपोर्ट व्हीकल पे एडिशनल Depreciation नहीं मिलेगा। अगर आप ऑलरेडी 100% खर्चा किसी भी प्रोविजन में क्लेम कर चुके हो तो फिर आप एडिशनल Depreciation नहीं ले सकते। Any machinery or the plant the whole of the actual cost of which has been allowed as a deduction in computing the income chargeable under that pgbp or the any one previous year. तो कुल मिला के उसने क्या बोला, मैं आपको क्रक्स दे दूं, क्रक्स दे दूं। क्रक्स का मतलब क्या है? आपको Depreciation तब मिलेगा जब आप एडिशनल Depreciation, जब आप नई प्लांट एंड मशीनरी लगाओगे, प्लस आप जब इसको अपनी फैक्ट्री में इंस्टॉल करोगे तभी आप एडिशनल Depreciation ले पाओगे, अदरवाइज आप एडिशनल Depreciation नहीं ले पाओगे। अब ये एडिशनल Depreciation का रेट क्या है सर? नॉर्मली एडिशनल Depreciation का रेट है 20%, लेकिन अगर आप नोटिफाइड स्टेट्स में बिलोंग करते हो तो नोटिफाइड स्टेट्स के लिए आपका रेट कर दिया गया है 35%। अब यहां पर भी वही कंडीशन लगेगी कि आपने असेट जिस ईयर में खरीदी उसी ईयर में पुट टू यूज करी और पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से कम है। अगर पुट टू यूज का पीरियड 180 डेज से कम है तो आपका Depreciation, एडिशनल Depreciation का रेट भी आधा हो जाएगा, यानी कि 20% की जगह आपको केवल 10 मिलेगा और 35% की जगह आपको 17.5% मिलेगा। जो बचा हुआ 10% है और 17.5% है वो आपको अगले प्रीवियस ईयर में अलाउ होगा। तो अगर इस ईयर में आपने एसेट खरीदी और इसी ईयर में आपने एसेट को पुट टू यूज करी, पुट टू यूज का पीरियड अगर 180 डेज से कम है तो 20% की जगह 10% इस साल मिलेगा और बचा हुआ 10% अगले साल मिलेगा। नोटिफाइड स्टेट्स के में हो तो 17.5 आपको इस साल मिलेगा और बचा हुआ 17.5% आपको अगले साल मिलेगा। यानी कि आपको टोटल जो एडिशनल Depreciation मिलना है वो 20% मिलना है और 35% मिलना है। पूरा एक साथ मिलेगा कि आधा आधा मिलेगा, ये किस पे डिपेंड करता है कि आपका असेट कितने दिन के लिए पुट टू यूज हुआ। अगर ये मोर देन 180 डेज के लिए पुट टू यूज हुआ तो आपको एक साथ मिल जाएगा, और अगर ब्रेक किया, सॉरी 180 डेज से कम यूज किया तो आपका Depreciation ब्रेक हो जाएगा, दो हिस्सों में मिलेगा, 10% आपको इस साल मिलेगा और 10% बचा हुआ आपको अगले साल मिलेगा। ठीक है, ये था फास्ट ट्रैक रिवीजन। अगर आप चाहते हैं कि डिटेल्ड आपको Depreciation समझना है तो मेरे वीडियोस में जाइए। मई 2019 में मैंने Depreciation की डिटेल्ड क्लास डाली थी। Depreciation में कोई भी चेंज नहीं आया है, वो मई 20 नवंबर 20 के लिए सेम है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको डिटेल्ड में समझ में आए कि सर Depreciation क्या है, तो वहां से जाके आप इसको टेकअप कर सकते हैं। आज के लिए इतना रखिए, tata bye bye, take care.